आप देख रहे हैं Exam Tour. आपसे बता दें कल से bpsc Tre 2.0 एग्जाम चालू हो रहा है, तो थोड़ा सा इस पर नवीन सर से चर्चा करेंगे कि एग्जामिनेशन हॉल में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए, ताकि बहुत सारे विद्यार्थी होते हैं जो एग्जामिनेशन हॉल में दो घंटा अच्छा से कर लेते हैं, वहां सही सलामत रह जाते हैं तो उनका रिजल्ट हो जाता है। बहुत ऐसे विद्यार्थी होते हैं जो सब कुछ तैयारी होता है लेकिन दो घंटा उनका खराब चल जाता है तो उनका रिजल्ट नहीं हो पाता है। यानी कि सब कुछ महत्वपूर्ण होता है, सालों साल का पढ़ाई आपको दो घंटा में आउटपुट देना रहता है, इनपुट जो आप किए हुए हैं उसको आउटपुट के रूप में निकालना रहता है। दस साल चार साल जितना भी आप पढ़ाई किए हैं वही दो घंटा माने रखता है। और जो अभी पटना हाई कोर्ट का जो फैसला आया उस पर भी चर्चा करेंगे। एनआईओएस को लेकर संपूर्ण जानकारी मिलेगा, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। सर आपका स्वागत है Exam Tour.
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
सर समय भी नहीं है, कल ही से शुरू हो रहा है, विद्यार्थी सब लोग खुश हैं एग्जाम देने को लेकर, लेकिन सर हमेशा से देखा गया गया, गया है कि जो जितना दिन पढ़ा है, दो साल पढ़े, एक साल पढ़े, दस दिन पढ़े, सबका वहां पे वही परीक्षा है, मात्र दो घंटा, मात्र दो घंटा में आपको सब कुछ देना है। सर किन किन बातों पर ध्यान रखना
अ, अभिषेक जी, आप बिल्कुल सही बात बोले हैं कि जो छात्र लगातार मेहनत किए हैं, चाहे वो तीन महीना से मेहनत किए हों, दो महीने से मेहनत किए हों या तीन साल से मेहनत किए हों, ये दो घंटे का टेम्परामेंट जो आपका एग्जामिनेशन हॉल में होता है वो बहुत महत्वपूर्ण होता है।
जी। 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 जी।
कितने बार आप देखेंगे कि स्टूडेंट का तैयारी बहुत बेहतर है, लेकिन लास्ट मोमेंट में एक फोबिया टाइप के दिमाग में बैठ जाता है, जिसके कारण बहुत जानते हुए भी क्वेश्चन उससे गलत होता है।
जी। जी।
इस फोबिया से बचना है, नहीं तो सारा मेहनत आपका बेकार चला जाएगा। तो इसमें कुछ पॉइंट हैं <clears throat> जिस पर स्टूडेंट को ध्यान देना जरूरी है। वैसे छात्र लगातार लगे हुए हैं, अपना बेहतर करने का प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि छात्रों को भी पता है कि ऐसा गोल्डन अपॉर्चुनिटी हमको शायद दोबारा नहीं मिले।
जी। मिले।
मे बी कि एक बार अगस्त में फिर अ, मौका मिले, लेकिन इस तरह का अपॉर्चुनिटी दोबारा ना मिले, इतनी बड़ी वैकेंसी का अपॉर्चुनिटी ना मिले।
जी। इतनी बड़ी वैकेंसी में ना
इसलिए करके छात्र भी चाहते हैं कि अपना हंड्रेड टेन परसेंट दें, जितना वो किए हैं उससे और बेहतर करके देना चाहते हैं वो, और होना भी चाहिए यही।
जी। जी।
तो कुछ एक बातों में सबसे पहले तो कि जहां भी सेंटर दिया हुआ है, बहुत सारे स्टूडेंट को घर के नज़दीक भी सेंटर है, बहुत को दूर भी सेंटर है।
जी।
तो ठंड का समय है, अभी आप देख रहे हैं कुहासा का मौसम हो गया है, तो बहुत सारे छात्रों को दिमाग में ये रहता है कि कल हमारा एग्जाम है और डिस्टेंस बहुत ज़्यादा नहीं है, कल ही हम चले जाएंगे तो काम हमारा हो जाएगा, या नाइट में ट्रेन पकड़ते हैं, मॉर्निंग में हमारा नौ बजे दस बजे फर्स्ट शिफ्ट या सेकंड शिफ्ट में एग्जाम है तो हम पहुंच जाएंगे।
जी। हम्म। सुबह में ही जी।
थोड़ा सा इससे बचना है। अ, समय से बिफोर, एक दिन बिफोर आप, अ, अपने गंतव्य स्थान पर पहुंचें रात में अच्छी नींद लें, अच्छे से इसके पहले रिवीजन वगैरह आप करते रहें, लेकिन सेंटर पर एक घंटा पहले आप जरूर पहुंचें और बड़ा कूल होकर के आप इन करें सेंटर पर।
जी।
और सबसे पहली बातें जो है, आपने जितना भी मेहनत किया है वो आपका बेकार हो सकता है अगर चंद बातों पे आप ध्यान नहीं दिए। जैसे आप देखे होंगे कि चेयरमैन साहब का एक इंटरव्यू आप देखे होंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसमें उन्होंने स्पष्टतया किन किन बातों पर ज़्यादा ध्यान रखना है वो फोकस किए थे और हमको लगता है कि मैक्सिमम छात्र भी देखे होंगे उसको और आत्मसात भी उसको करेंगे, अपनाने का प्रयास भी करेंगे।
जी, कल हो। जी।
लेकिन फिर भी हम बता देना चाहते हैं कि आप ओएमआर का जो डेमो दिया हुआ है उस डेमो को भर करके वहां ले जा सकते हैं, जैसा कि सर भी बोले हैं।
जी।
और सबसे पहले ओएमआर को अच्छे से देख करके कहाँ क्या भरना है, रोल नंबर भरने में या रंगने में कोई गलती आपसे ना हो, पूरी तरीके से सावधानी बरतना है। कहाँ इंग्लिश में सिग्नेचर करना है, कहाँ हिंदी में सिग्नेचर करना है, और भी जो उस पर उससे रिलेटेड बातें हैं या जो इन्फॉर्मेशन है वो एकदम सही सही भरने का प्रयास करना है। जैसा कि एक लाइन और उन्होंने बताया था कि पॉइंट भी अगर आपका चला जाएगा ओएमआर पर, मान लीजिए कि जिसको ए ऑप्शन को रंग रहे हैं, बी पर पॉइंट चला गया या सी पर पॉइंट चला गया या दूसरे किसी पे पॉइंट चला गया, तो उस परिस्थिति में आपको दिक्कत हो सकती है, आपका वो वाला ऑप्शन गलत हो सकता है, इस चीज को ध्यान रखना है।
जी। जी।
बाकी कुछ छात्र, जैसे एक चर्चा और उन्होंने किया कि क्वेश्चन पर रफ करने वाली बातें, तो उन्होंने इसको हल्के में लिया कि आखिर छात्र रफ कहाँ करेंगे, अगर इधर उधर हो भी जाता है तो उसको लेकर अन्यथा ना लें, बहुत ज़्यादा तनाव नहीं लें, क्योंकि आवेश में आकर बहुत सारे छात्र रफ कर देते हैं, बाद में उनको पछतावा होने लगता है।
जी।
तो ऐसी में, ऐसी स्थिति में उन जो क्वेश्चन बनाते हैं उस पर भी फर्क पड़ता है। तो इस चीज़ को लेकर के टेंशन ना लें। हाँ, एग्जामिनेशन हॉल में प्रेशर तो जरूर रहता है, तो कई बार क्या होता है कि जैसे आप शुरू करते हैं क्वेश्चन बनाना तो शुरुआत में ही क्वेश्चन कुछ टफ आपको पकड़ा गया, तो वैसी परिस्थिति में कई बच्चे फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, तो फ्रस्ट्रेट होकर के फ्रस्ट्रेशन में गलतियों पर गलतियां कर बैठते हैं वो।
जी। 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 जी।
इस चीज से बचना है। पहले आप जितना जान रहे हैं, स्किप निश्चित रूप से करना चाहिए।
उसको स्किप कर दें। जी।
पहले जितना जान रहे हैं शुरू से लेकर लास्ट तक आप बनाते चले जाएं, और सेकेंड अटेम्प्ट में आप समय निश्चित रूप से, टाइम आपका मैनेजमेंट बहुत महत्वपूर्ण है।
जी।
टाइम इस तरीके से बचाएं कि निश्चित रूप से दो से तीन बार आप पूरा क्वेश्चन को देख पाएं और लास्ट मोमेंट में दस मिनट या पंद्रह मिनट बचा करके पूरा क्वेश्चन को आप रंग दें।
जी।
एक भी क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए आपसे, क्योंकि निगेटिव मार्किंग यहाँ पर नहीं है। इस बातों को एकदम आपको ध्यान रखना है।
जी।
और कई छात्र, अब जैसे मैथ का ही सवाल मान लीजिए कुछ आता है, उसमें मैथ सामान्य अध्ययन में भी घुसा हुआ रहेगा, मैथ सेक्शन में अगर सिक्स टू एट में मैथ और साइंस रहेगा तो उधर भी रहेगा।
जी।
तो कई बार देखा गया है कि स्टूडेंट मैथ सॉल्व कर रहे हैं, लास्ट में जाकर वो आंसर तक नहीं पहुंच पाते हैं, फिर उनको लगता है कि थोड़ा सा के लिए गड़बड़ हो गया, फिर दोबारा वो अटेम्प्ट लेने का कोशिश करते हैं।
जी।
तो कई बार ऐसे छात्र भी मिलते हैं कि हम बना करके ही छोड़ेंगे, इस जिद पर अड़ने वाली बात।
जी। हम तो क्लासरूम में कितना बार बनाए हैं।
हाँ, तो ऐसी परिस्थिति में क्या होता है कि आपका टाइम लैप्स होता है और अगर एक ही सवाल में अगर 2 से 3 मिनट अगर आपका टाइम चला जाए तो किसी न किसी सवाल का वो टाइम आपका वेस्ट वेस्टेज जाएगा और वो सवाल आपसे छूटने की संभावनाएं रहेगी। इसलिए टाइम मैनेजमेंट बहुत ही आ, आपको बेहतर तरीके से करना होगा, नहीं तो इसके चूक लेकर के फिर आपको परेशानी होगी। दूसरा क्या कि सामान्य गलती का कोई ऑप्शन आपके पास नहीं रहता है कंपटीशन में। कई बार आप देखते हैं कि ऐसा क्वेश्चन आप गलत करके आते हैं कि जो आपसे गलती नहीं होना चाहिए था, बहुत हाँ, बहुत आपको बाद में पछतावा भी होता है।
जो अधिकतर लोग सही करते हैं।
और यही एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन अगर ऐसा आप गलत कर दिए तो दौड़ से बाहर करने के लिए वही क्वेश्चन काफी है, इस बात को ध्यान रहे।
जी।
इस लेकर के कोई भी वैसा आप गलती नहीं करेंगे जिसको आप जानबूझ करके गलती में शुमार करेंगे, इस बात को ध्यान रखना है।
जी।
और तनाव से बचने के लिए आप बोतल में पानी वगैरह भी लेकर के जाए, ज्यादा तनाव हो रहा है एक घूंट पानी भी पी लें, थोड़ा सा आप रिलैक्स हो जाइएगा। और अफवाहों से थोड़ा सा बचना है।
जी।
बहुत छात्र बहुत तरह तरह के बातें करते हैं, कई बार आपको क्या होगा कि एग्जामिनेशन सेंटर पर ही कोई तरह का अफवाह हो जाएगा, यहाँ क्वेश्चन आउट हो गया, ये लीक हो गया, ये व्हाट्सएप पर वायरल हो रहा है, उस सब चीज से एकदम बचना है, क्योंकि वो आपके दिमाग में तनाव बढ़ाएगा और वास्तविक तैयारी को प्रभावित करेगा, जो आपके जो एफर्ट आप लगा सकते थे उसको प्रभावित करेगा।
जी।
तो इस सब चीज से भी बचना है।
सर बहुत सारे विद्यार्थी होते हैं, रास्ते में जा रहे हैं, किसी कारण से किसी से बकझक कर लेते हैं, बहुत बेहतरीन तैयारी होते हैं, लेकिन उस समय जो आप बता रहे थे कि साधारण प्रश्न जो गलती कर देते हैं, उससे भी थोड़ा सा दिमाग प्रभावित होता है, दो चार पांच साधारण क्वेश्चन गलत हो जाता है और वो बाहर निकल जाते हैं। कुछ विद्यार्थी सर ऐसे मिलते हैं जो एग्जामिनेशन और में अपने आप को बड़ा दिखाने के चक्कर में जितने लोग बैठे हुए हैं, ये प्रश्न आ जाएगा, ये वैसे हो जाएगा, इतना आ जाएगा, इतना हम सही बना देंगे, हम टेस्ट में टॉपर रहे हैं। बहुत लोगों को जब देखा जाता है टेस्ट में टॉपर होने के बावजूद भी बाहर हो जाते हैं, उनको क्या कहिए?
नहीं, इस इन सभी चीजों से बचना ही होगा।
जी।
और आप जिस तरीके से शुरू में ही चर्चा हुई कि 2 घंटे का टेम्परामेंट बहुत महत्वपूर्ण होता है, इसलिए शांत चित्त से जाना है, किसी से उलझने का प्रयास नहीं करना है, मतलब ही नहीं है हमको किसी से, कोई कुछ बोल रहा है कुछ कर रहा है, इग्नोर करना है और अपना बेस्ट देने का प्रयास करना है।
जी। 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 मतलब 2 घंटा किसी से मतलब नहीं एग्जाम के समय।
एग्जामिनेशन हॉल में नहीं, क्या जरूरत है।
जी।
और आप सोचिएगा कि अगर कई बार आपको मौका मिल भी गया अगल बगल वाले से बातचीत करने का, कोई जरूरी नहीं है कि वो स्टूडेंट आपसे बेहतर है, इस लेकर के आप वहां सजेशन लेने का कोशिश कीजिएगा, मे भी आपको गलत आंसर ही मिल जाए, गलत आंसर ही आप बना पाए या वो आपको बता दें।
जी। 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 गलत। बता दो।
तो इन सब चीजों से बचना है, अपना बेस्ट देना है वहां पर।
जी।
और क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट कैसे बना जाएंगे, इसके लेकर के आपकी खास रणनीति होना चाहिए। एक भी क्वेश्चन आपसे छूटना नहीं चाहिए।
जी।
तो ये चंद बातें हैं जिनको ध्यान रखा जा सकता है। और लास्ट मोमेंट में चूंकि एक दिन पहले का समय बहुत महत्वपूर्ण होता है, तो आपने अब तक जो पढ़ाई किया है या इसके अलावा अब तक जो आपने सेट बनाया है, तो जो क्वेश्चन आपसे नहीं बना है तो लास्ट मोमेंट में नया चीज ना पढ़ करके उसका line by line line by line अधिक से अधिक रिवीजन करके जाएंगे, तो हमको लगता है कि वो आपके लिए बेहतर साबित होगा।
जी। जी। लास्ट प्रश्न है सर, जिस दिन किसी भी अभ्यर्थी का एग्जाम जिस दिन होता है, अगला दिन, आज रात में क्या होता है, आप सोइए, दो घंटा सोइएगा फिर नींद टूट जाएगा, उठ के विद्यार्थी बैठ जाते हैं, फिर एक घंटा सोते हैं, फिर उठ के बैठ जाते हैं दस मिनट पर, तो बहुत टेंशन हो जाता है। उस रात को सर नींद नहीं आती है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इस आ, मतलब विद्यार्थी जीवन उतना नहीं जी पाए हैं, उतना कॉम्पिटिटिव एग्जाम नहीं दिए या उतना नहीं जानते हैं, तो उन लोगों को नहीं, लेकिन मैं इसको करीब से देखा हूं सर, जब एग्जाम देने आप जाइए उस रात में नींद नहीं आती है सर, उस परिस्थिति में बहुत अंदर से नहीं होता है एक यही रात अंतिम, यही रात भारी, इस टाइप का सर हो जाता है, इससे कैसे होगा?
नहीं, आपने बिल्कुल सही ये बात बोला है कि ये किसी भी कैंडिडेट के लिए ये वो जो रात जो होती है ना, और जिसको वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस देता है जिस एग्जाम को भी, तो स्वाभाविक है कि ये परेशानी भरा पल होता है।
जी। स्वाभाविक। जी। जी। जी।
लेकिन कंफर्ट जोन में रहने का प्रयास करना है, समय से आप खाना पीना खाइए, और खाने पीने खाने में भी ये नहीं कि बाहर जा रहे हैं कुछ वैसा चीज़ हाँ खा लिए, तैलीय चीज़ खा लिए कि जो कि आपको आगे चल करके दिक्कत कर दे।
चिकन मटन ले लीजिए। जी।
थोड़ा हल्का भोजन ले, सुपाच्य भोजन लें, इस बात को ध्यान देना है। और सही समय पर आप नींद लें, थोड़ा लेट तक भी मान लीजिए सोएंगे तो दिक्कत कुछ नहीं है। एग्जामिनेशन वहाँ पर एग्जाम एग्जामिनेशन सेंटर पर एक घंटा पहले आपको पहुंचना चाहिए। अच्छी नींद तो आपको लेना ही है, क्योंकि अगर ठीक से आप रात भर सो नहीं पाएंगे तो इसका तनाव दो चार नंबर ही कम करे, लेकिन एग्जामिनेशन हॉल में आपको प्रभावित करेगा।
कर दे। आ, तो देख सकते हैं सारे बिंदु पर चर्चा किए। यदि अभ्यर्थी को लगता है, आपसे बता दें, आप भी जानते हैं, यदि थोड़ा सा चूक हो जाए, एक अंक से भी बाहर हो जाइएगा, दो अंक से भी बाहर हो जाएगा, तो वह एक से दो अंक बढ़ाने का प्रयास करें और अच्छा नींद ले, किसी भी प्रकार का कोई तनाव ना ले। अब जो होगा देखा जाएगा। आप हंड्रेड परसेंट अपने आप को समझे कि मेरा रिजल्ट नहीं होगा तो किसी और का नहीं होगा। मैं सबसे उपयोग शिक्षक बनने के लिए काबिल हूं। bpsc के द्वारा जो भी प्रश्न पूछा जाएगा मैं हंड्रेड परसेंट सटीक बना के आऊंगा, सही बना के आऊंगा। ये अपने अंदर बैठा ले। अब कुछ होने वाला नहीं कि मेरा तीस अंक आता था, मेरा पैंतीस अंक आता था, मेरा चालीस अंक आता था। आप साफ सोचिए, वहां जो आता था आने दीजिए, bpsc जो प्रश्न पूछेगी वह मैं ही हल करूंगा। इस बात को लेकर अहंकार नहीं लेना है, बस पॉजिटिव में जाकर एग्जाम देना है।